उधर छब्बीस साल पहले छह दिसंबर को ही अयोध्या में विवादित ढांचा ढाई गई थी। तब से हर साल इस दिन कुछ हिंदूवादी संगठन शौर्य दिवस और कुछ मुस्लिम संगठन गम दिवस मनाते हैं। इसके साथ ही दोनों पक्षों की ओर से बयानबाजी भी होती है। आज क्या हुआ, अब ये खबर समझिए आप। वी एच पी ने शौर्य दिवस पर एक बार फिर अयोध्या में राम मंदिर बनाने का संकल्प दोहराया। वी एच पी ने कहा कि देश में वैसे तो हजारों मंदिर हैं, लेकिन राम जन्मभूमि एक ही है और हमारा संघर्ष इसी के लिए है। देश भर में शौर्य दिवस इसलिए मना रहे हैं।
हम यहाँ के पुत्र हैं, हम इस माँ की गौरव गरिमा की वृद्धि के लिए ही काम करेंगे। और नौ दिसंबर का कार्यक्रम हिंदुस्तान की गौरव वृद्धि का कार्यक्रम, आने वाली पीढ़ी को इस इतिहास से, इस लड़ाई से जोड़ने का एक प्रयास होगा।
मंदिर निर्माण में जो भी बाधाएं हैं उनको दूर करना सरकार का कार्य है। इसलिए पूरे देश के साधु संत, विश्व हिंदू परिषद, संघ परिवार सब मिलकर के हिंदू समाज को जागृत करना कि हमारी अस्मिता, हमारी आस्था का केंद्र भगवान श्री राम का भव्य मंदिर का निर्माण हो, उसके धर्मसभा है।
हरियाणा के मंत्री अनिल विज ने कहा कि बाबर ताकतवर था तो राम मंदिर का विध्वंस कर दिया। जिस दिन हिंदू ताकतवर होंगे उसी दिन अयोध्या में राम मंदिर बनाकर हिसाब पूरा कर देंगे।
जिस दिन हिंदू शक्तिशाली हुए, जिस दिन राम भक्त शक्तिशाली हुए, उन्होंने वो ढांचा गिरा दिया और शक्तिशाली हो जाएंगे तो उस दिन राम मंदिर भी वहां पर बन जाएगा।
दूसरी ओर मुस्लिम समाज ने यौमे गम दिवस मनाया। बाबरी मस्जिद के पैरोकार को जान से मारने की धमकी मिली है।
इस तरीके से पत्र जो आया करते हैं, हमारे सुरक्षा का सवाल है। इससे पहले भी हमने सुरक्षा में कमी महसूस की है। हम चाहते हैं कि जिला स्तर से हमारे यहाँ सुरक्षा हमारी बढ़ाई जानी चाहिए।
इस बीच छह दिसंबर को लेकर कोई तनावपूर्ण स्थिति ना बन पाए, इसे लेकर प्रशासन पूरी तरह सतर्क दिखा। अयोध्या में हिंदू संगठनों से जुड़े चार कार्यकर्ता गिरफ्तार किए गए हैं। इन पर विवादित परिसर में घुसने का आरोप है।
वीडियो फुटेज और सी सी टी वी कैमरे से सबके जो कवरेज थी उससे नाम आ गए थे। इन लोगों की अरेस्टिंग हुई है उसी अपराध संख्या धारा में और इन लोगों का रिमांड बन गया चौदह दिन का, ये लोग जेल में चले गए।
छह दिसंबर को लेकर क्यों जताई जा रही थी आशंका, इसको समझिए जरा। पच्चीस नवंबर को अयोध्या में हुई धर्मसभा में जुटे थे लाखों लोग। हिंदूवादी संगठनों ने राम मंदिर निर्माण जल्द शुरू करने को लेकर बढ़ाया हुआ है दबाव और छह दिसंबर को अयोध्या में विवादित ढांचा ढहाने के शौर्य का प्रतीक मानते हैं हिंदूवादी संगठन। मुस्लिम पक्ष इस दिन को गम के दिन के रूप में मनाते हैं। ऐसे में प्रशासन को सुरक्षा को लेकर विशेष इंतजाम करने पड़े ताकि कोई अप्रिय वारदात न हो सके।